Good afternoon all of you. Last class हम लोग चालू किए थे Greeks, ठीक है। आज हम लोग थोड़ा Greeks को समझेंगे बट थोड़े अच्छे लेवल पे समझेंगे, ठीक है। पहले एक बार रिकैप करते हैं, ठीक है। क्या क्या ग्रीक पढ़े थे? एक हमने पढ़ा था डेल्टा। डेल्टा का मतलब क्या होता है? शेयर प्राइस में अगर यूनिट चेंज होगा तो ऑप्शन के दाम में कितना चेंज होगा, ठीक है। सो डेल्टा ऑफ कॉल मान लीजिए अगर पॉइंट सिक्स है, सो डेल्टा ऑफ पुट क्या हो जाएगा? Minus zero point four, because delta of call is what? One plus delta of put. Put call parity से क्या निकाले थे? Delta of call is what? Delta of put plus one, yes और नो? ठीक है, ये हम लोग निकाले थे। Now what is minus zero point four? इसका मतलब है शेयर प्राइस अगर एक रुपया से बढ़ रहा है, शेयर का दाम अगर एक रुपया से बढ़ रहा है तो पुट का जो दाम है, दाम पुट का दाम पॉइंट फोर से गिरेगा, ठीक है। अब एक चीज समझो इसमें, मैं आपको बोलता हूं स्ट्राइक प्राइस है पांच सौ, स्पॉट चल रहा है अपना दो सौ, ठीक है। पुट ऑप्शन है, पुट ऑप्शन है, तो क्या है ये? Out of the money, at the money, in the money. In the money, deep in the money. क्यों? क्योंकि नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, तो स्ट्राइक प्राइस के तीन सौ पॉइंट नीचे है, तो कुछ भी हो जाए ये तो एक्सरसाइज होगा ही होगा, अनलेस एंड अनटिल बहुत ज्यादा अगर वोलेटिलिटी हो। तो इन द मनी का जो पुट ऑप्शन है वो कैसे बिहेव करेगा? मैंने एक चीज समझो, मैं बोलता हूं शेयर प्राइस दो सौ से दो सौ पांच हो गया, ठीक है, और ऑप्शन का दाम चल रहा था, जो पी का जो दाम है, पुट ऑप्शन का जो दाम था वो था साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ। एक कोई बता सकता है इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है साढ़े तीन सौ में और टाइम वैल्यू कितना है? तीन सौ का इंट्रिंसिक वैल्यू हो गया एंड पचास का टाइम वैल्यू हो गया। ये समझना पड़ेगा, ये समझना पड़ेगा आप लोग को, ये चीज आप लोग सबको समझना पड़ेगा। तीन सौ का क्या हो गया इंट्रिंसिक वैल्यू एंड पचास का टाइम वैल्यू। बोलो, अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना मिलेगा? नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, मतलब पांच सौ माइनस दो सौ कितना होता है? तीन सौ। एंड टाइम वैल्यू का कितना हुआ? पचास। टाइम वैल्यू का मतलब क्या है कि ऑप्शन मेरे फेवर में मूव करेगा, ठीक है, और भी तो फेवर में मूव कर सकता है ना, हो सकता है कंपनी का दिवालिया निकल जाए तो जीरो हो जाएगा, तो बहुत ही बढ़िया, पूरा पूरा पांच सौ मेरा ना। दो सौ से दो सौ पांच हो गया तो पुट का दाम क्या होगा मोटा मोटी?
पुट का दाम मोटा मोटी क्या लग रहा है, क्या होगा? और ये जो 200 से 205 हुआ है ये 3-4 घंटे में हुआ है, तो पुट का दाम क्या होगा? पुट का दाम होगा 345, क्योंकि अब मेरा इंट्रिंसिक वैल्यू कितना हो गया 295। 3-4 घंटा में टाइम वैल्यू इतना कुछ घटा नहीं होगा, 2-3 घंटा में टाइम वैल्यू इतना कुछ घटा नहीं होगा, मान लेते हैं, तो 50 का 50 ही है ना, ठीक है। एक चीज समझो, मैं बोलता हूं मेरे पास 100 कॉल ऑप्शन बाई किया हुआ है एंड कॉल का जो डेल्टा है वो है 0.35। इसको डेल्टा न्यूट्रल बनाना है, मतलब delta of the portfolio should be zero. तो शेयर्स का क्या एडजस्टमेंट करेंगे, शेयर्स का क्या एडजस्टमेंट करेंगे बताओ, बताओ शेयर्स का क्या एडजस्टमेंट करेंगे बताइए। अगर 100 कॉल बाई किया हुआ है तो पोर्टफोलियो का डेल्टा अभी कितना है, 100 इंटू पॉइंट थ्री फाइव, तो 35 है ना, तो माइनस थर्टी फाइव कैसे होगा, 35 शेयर को करेंगे सेल, 35 शेयर अगर हम सेल कर देंगे, 35 शेयर को अगर हम सेल कर देंगे तो क्या होगा, पोर्टफोलियो का रिजल्टिंग डेल्टा is zero, ठीक है। अब एक ग्राफ देखो, हमने कॉल ऑप्शन कैसे बनाया था, ऐसे बनाया था, ये के है और ये ऐसे बनाया था ना, ठीक है। अब हम लोग एक कर्व देखते हैं जो कि हमारा डेल्टा बताएगा अपने को, ठीक है, ध्यान देना। ये चालू होगा यहां से ऐसे, ठीक है, ये तो पे ऑफ हो गया ना, अपने जो लाल में जो बनाया वो तो पे ऑफ हो गया, लेकिन ऑप्शन का जो दाम है, ऑप्शन का जो दाम है वो तो पे ऑफ नहीं होता है। हमने तो सीखे ही है ना कि इंट्रिंसिक वैल्यू भी होता है और टाइम वैल्यू भी होता है, ठीक है। एक बात बताना, ये वाला जो है ना, ये वाला जो है, ये मतलब क्या हो जाएगा बताओ, in the money, out of the money, at the money.
ये वाला जो, हाँ कॉल है, कॉल का पे ऑफ देखो ना बेटा, ये वाला पॉइंट पे क्या होगा बताओ, ये वाला पॉइंट पे क्या होगा सोच के बताओ, आउट ऑफ द मनी। तो यहाँ पर एक मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, ये वाले पॉइंट पे क्या होगा, एट द मनी, यहाँ पर एक ऐसे टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, और ये वाले पॉइंट पे क्या होगा, इन द मनी, यहाँ पर एक ऐसे टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मेरा जो डेल्टा होगा वो होगा पॉइंट टू, यहाँ पर जो मेरा डेल्टा होगा ये होगा पॉइंट फाइव, और यहाँ पर जो मेरा एकदम स्टीप, यहाँ पर जो मेरा डेल्टा होगा वन। इसका मतलब पता है क्या है, इसका मतलब पता है क्या है तुम लोग को, माने आउट ऑफ द मनी में डेल्टा बहुत कम है, एट द मनी में क्या हो रहा है, delta is point five, and in the money में क्या होगा, डेल्टा इज वन। ये चालू करेंगे यहाँ से, बीच में हल्का गैप रहेगा, क्यों, बिकॉज आपका जो टाइम वैल्यू होता है वो एट द मनी पे सबसे ज्यादा होगा, जो आपका टाइम वैल्यू होगा वो एट द मनी पे सबसे ज्यादा होगा, ठीक है। और हमने क्या बोला, as share price increases call increases at a increasing rate. तो इंक्रीजिंग रेट क्यों बोला, क्योंकि जब मान लो शेयर प्राइस है हंड्रेड, ठीक है, और स्ट्राइक प्राइस है फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पर मेरा डेल्टा कितना होगा, मान लेते हैं जीरो पॉइंट टू। फिर जब शेयर प्राइस टू हंड्रेड हो जाएगा मेरा डेल्टा क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री। फिर जब तीन थ्री हंड्रेड हो जाएगा मेरा डेल्टा क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री फाइव। अब तीन सौ से जब चेंज होगा तो हर एक रुपया बढ़ने के लिए कितना से बढ़ेगा, पॉइंट थ्री फाइव से। बट जब दो सौ से चेंज हो रहा था तो हर एक रुपया बढ़ने के लिए कितने का चेंज हो रहा था, पॉइंट थ्री से, ठीक है। तो इसलिए बोला as share price increases call price increases at a increasing rate, ठीक है। कॉपी करिए इसको, ठीक है।
इसके बाद में नोट लिखो, इसके बाद में नोट लिखो। ये वाला हुआ, कॉपी हो गया बेटा? नोट में लिखो, in delta hedging, in delta hedging comma the sum of the deltas should remain close to zero. It would be necessary to rebalance the portfolio on a regular basis. The extent of this rebalancing depends primarily on gamma. तुम चीज समझो, तुमको अपना पोर्टफोलियो का डेल्टा को क्लोज टू जीरो रखना पड़ेगा। तुम एक चीज समझो, ये ला कॉपी कर लो पहले, ये ला कॉपी हो गया। अब एक चीज तुमको समझना पड़ेगा, जैसे मान लो तुम किया हंड्रेड एस प्लस, ठीक है, तो इसमें क्या हो गया hundred into one and delta of call मान लो है जीरो पॉइंट टू, तो क्या करना पड़ेगा बताओ? फाइव हंड्रेड सी माइनस करेंगे, हाँ, तो हंड्रेड एस प्लस किए हैं और अगर मान लो फाइव हंड्रेड सी माइनस करते हैं तो क्या हो जाएगा, फाइव हंड्रेड इंटू पॉइंट टू और माइनस में तो जीरो आ जाएगा ना। शेयर प्राइस अब मान लो चेंज हो जाता है, ठीक है, शेयर प्राइस चेंज हो जाता है, जैसे मान लो शेयर प्राइस जो चेंज हुआ उसकी वजह से डेल्टा ऑफ कॉल हो गया पॉइंट थ्री, तो क्या अभी भी ये डेल्टा हेज्ड है?
अब तो डेल्टा हेज नहीं है, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, अपने को रीबैलेंस करना पड़ेगा। तो डेल्टा कितना फ्रीक्वेंटली चेंज हो रहा है ये कौन बताएगा? गामा, ठीक है, तो वही लिखवाया, ठीक है। अब लिखो, मेरा बात सुनो, दो टाइप का होता है हेजिंग, लिखो मत, रुक जाओ। हेजिंग से ऐसे दो एरो बना दो, लिखो, एक होता है स्टैटिक और एक होता है डायनामिक, ठीक है। तो स्टैटिक का मतलब क्या है, ध्यान से सुनो, स्टैटिक का मतलब क्या है कि भाई तुम हेज किया, अब तुम उसके बाद रीबैलेंस नहीं करेगा, तुम हेज किया, अब तुम उसके बाद रीबैलेंस नहीं करेगा, ठीक है। डायनामिक का मतलब क्या है कि तुम हेज किया, अब जैसे ही तुम्हारा पोर्टफोलियो का डेल्टा जीरो से दूर जाएगा, माने अब डेल्टा हेज नहीं है, तुम वापस से रीबैलेंस करेगा, that is dynamic hedging. And that is why it is always desirable to have a low gamma of the portfolio, gamma close to zero. If the gamma is close to zero, then delta will not change much. And if the delta will not change much, then you don't need to rebalance the portfolio that very often. Is it clear? Likho. It is recognized, it is recognized, it is recognized that continuous rebalancing of the portfolio is not feasible and that frequent rebalancing increases the transaction costs.
फ्रीक्वेंट रीबैलेंसिंग से क्या होगा? ट्रांजैक्शन कॉस्ट बढ़ेगा, ठीक है। The need for rebalancing, the need for rebalancing can, comma, therefore be minimized by keeping gamma close to zero. Gamma neutral क्या हो जाएगा? मतलब पोर्टफोलियो का ओवरऑल गामा कितना है? जीरो। न्यूट्रल मतलब जीरो। गामा न्यूट्रल का मतलब क्या हो जाएगा? पोर्टफोलियो का ओवरऑल गामा कितना है? Zero. Is it clear to all of you? सबको समझ में आया मैंने क्या बोला? हाँ ठीक है ना? ओके, एक बार ना एक दो चीजें वापस से डिस्कस कर लेते हैं, फिर अपना Greeks खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अपने सबसे पहले क्या किए थे इसमें Greeks में, देखो मेरा बात समझो, CM2 में कोई कितना भी जोर लगा ले, ठीक है, ये नया चैप्टर के हिसाब से 11 नंबर चैप्टर है, तो 10 11 12, ठीक है, और उसके पहले तुम्हारा ब्राउनियन मोशन है। ब्राउनियन मोशन में मेरे ख्याल से 3 चैप्टर होगा, माने 8 9 10, सॉरी 7 8 9, ठीक है, तो 7 8 9 10 11 12, ये 6 चैप्टर अगर कोई कर लिया ना तो उसको बीट करना is next to impossible in CM2, क्योंकि उसका कोर स्ट्रांग हो गया। दो पार्ट है CM2 का, एक फाइनेंस और एक स्टोकास्टिक कैलकुलस। तो फाइनेंस मींस what, 10 11 12, ठीक है, आगे का जो भी ऑप्शन है तुम उसमें फाड़ देगा, ठीक है, तुमको बस खाली कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, फिर तुम्हारा बेस सही है। एंड दूसरा है स्टोकास्टिक कैलकुलस, that is 7 8 9, 3 chapter है, तो ये कोर है, उसके बाद तुमको कोई किसी का दरकार नहीं पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, तो Greeks में जैसे एक बार वापस से डिस्कस करते हैं, जैसे रो, तो रो किस चीज का था? इंटरेस्ट रेट का था। तो कॉल के केस में क्या होगा बताओ? अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, रो मतलब क्या, इंटरेस्ट रेट, तो इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ रहा है तो कॉल का दाम क्या होगा? इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ रहा है तो कॉल का दाम क्या होगा, सोच के बताओ। अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है तो कॉल का दाम क्या होगा, बढ़ेगा, एंड पुट का दाम क्या होगा, गिरेगा। इसका मैंने आपको लॉजिक क्या दिया, जैसे for example call is what, right to buy. Right to buy का मतलब क्या है कि भाई हम शेयर खरीदेंगे, पैसा बैंक में है, पैसा बैंक में, कवर्ड कॉल में देखे थे ना, कॉल प्लस कैश। हम लोग जो पीसीपी जो पढ़े थे उसमें क्या देखे थे? Call plus cash is what? Put plus share, यही तो देखे थे ना। तो पैसा बैंक में है, इन द मीन टाइम अगर जो भी रिमेनिंग पीरियड है उसमें अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है तो मेरे को हायर इंटरेस्ट रेट का फायदा होगा। लेकिन पुट में क्या है, राइट टू सेल, तो शेयर है ना, अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है तो एक तरीके से नुकसान हो गया ना। यही अगर शेयर बेच देते, राइट टू सेल नहीं खरीदते, तो पैसा बैंक में होता, तो पुट का दाम गिर रहा है। ठीक है ना, इज इट क्लियर? बोलो। हाँ ठीक है, ओके। एक और डिस्कस कर लेते हैं, थीटा। थीटा के बारे में सोचो एक बार। थीटा मतलब क्या है? टाइम। हमने बोला अगर टाइम में चेंज होगा तो ऑप्शन में क्या चेंज होगा। जैसे जैसे टाइम एडवांस करेगा टाइम टू मैच्योरिटी कम होते जाएगा। As T increases T minus T goes down. And options में क्या होता है? ऑप्शंस में आपका क्या होता है? टाइम डीके होता है। टाइम डीके का क्या मतलब है? हाँ, टाइम डीके का क्या मतलब है बताइए? मतलब जो वोलैटिलिटी प्रीमियम है वो कम टाइम के लिए कम, ज्यादा टाइम के लिए ज्यादा। ठीक है, तो basically T minus T will go down. तो अगर मान लो कॉल का अपने बात कर रहे हैं तो टी अगर ज्यादा हो रहा है, टी ज्यादा हो रहा है, इसका मतलब क्या, टी माइनस टी कम हो रहा है, तो वोलैटिलिटी प्रीमियम कम होगा, मतलब क्या, कॉल का दाम गिरेगा, संग संग पुट का भी दाम गिरेगा। ठीक है, अगर अपने टी के हिसाब से देख रहे हैं तो ये होगा, लेकिन ये अगर अपने टी माइनस टी के हिसाब से देख रहे हैं, अगर टी माइनस टी बड़ा होता है तो कॉल का दाम ज्यादा, टी माइनस टी बड़ा होगा तो पुट का दाम भी ज्यादा। ठीक है, क्लियर हो गया ये सब Greeks? ठीक है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, मैं ना ऑप्स्ट्रा पे लॉगिन करता हूँ। ठीक है, कुछ आज हम लोग ना थोड़ा देखते हैं कि क्या क्या अपने इसमें थोड़ा strategies बना सकते हैं। ठीक है, तुम लोग अपना कॉपी में लिखना। ठीक है, एक एक करके मैं स्ट्रेटेजी बताऊंगा, बिल्डर में आ जाइए। ठीक है, चलो मैं आप लोग को बताऊंगा, आप लोग करिएगा। ठीक है, मैं क्योंकि लिख नहीं रहा हूं, आपका नोट्स मेरे को चाहिए होगा, सब लोग पूरा प्रॉपर नोट्स मेंटेन करेगा। मेरे पास में एक मेरा पीपीटी बनाया हुआ है, उसी से I will just do it. Wait, हम्म, चलो सबसे पहले हेडिंग लगाना, Bull Call Spread, Bull Call Spread, ठीक है। Bull Call Spread के लिए मैं आप लोग को बता रहा हूं क्या क्या मैं ऐड पोजीशन कर रहा हूं, ठीक है। निफ्टी पे करते हैं तो आप एक काम करो, पहले Bull Call Spread लिखा ना, अब सबसे पहले आप लिखो स्पॉट। स्पॉट मतलब निफ्टी क्या चल रहा है, लिख लो, निफ्टी पे कर रहे हैं, ये ला Bull Call Spread अपने निफ्टी पे कर रहे हैं, ठीक है। Bull Call Spread अपने निफ्टी में कर रहे हैं। तुम लोग को मेरे को आउटलुक वगैरह सब बताना है। आउटलुक मतलब समझ रहा है कि कौन से डायरेक्शन में जाने से मेरे को फायदा होगा, वो आउटलुक होता है, ठीक है। तो Bull Call Spread निफ्टी पे कर रहे हैं, स्पॉट लिख लिया, स्पॉट प्राइस सबको दिख रहा है ना, पच्चीस हजार टू फाइव, राउंड में लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, राउंड में लिख लो, पच्चीस हजार लिख लो, ठीक है। Bull Call Spread, अब अपने यहाँ पर आ जाते हैं ऑप्शन में, ठीक है। Bull Call Spread में अपने क्या करेंगे, एक अपने कर रहे हैं एट द मनी बाय, एक अपने कर रहे हैं एट द मनी बाय। तो एट द मनी मतलब क्या हो जाएगा बताओ, आप थोड़ा सा ये सब तुम लोग को बताना पड़ेगा। एट द मनी मतलब क्या हो जाएगा, पच्चीस हजार। तो पच्चीस हजार का अपने एक कॉल बाय कर रहे हैं and out of the money, out of the money मेरे लिए, मेरे हिसाब से कुछ भी हो सकता है। मेरे को कितने पॉइंट्स का स्प्रेड चाहिए ये डिपेंड करता है। मान लो मैं हजार पॉइंट के स्प्रेड पे बनाता हूँ, ये सब लैंग्वेज सीखो। हजार पॉइंट का स्प्रेड मतलब मैं आउट ऑफ द मनी एक सेल करूंगा। आउट ऑफ द मनी हजार पॉइंट मतलब क्या हो जाएगा, छब्बीस हजार, छब्बीस हजार। तो छब्बीस हजार का कॉल को मैं करूंगा सेल एट पोजीशन। अब देखो मैंने यहां पर क्या किया, ध्यान देना, ध्यान देना, ध्यान देना इस पे, ठीक है। ये समझ लो, ये जो है ना ये वाला, आ, ये मैं इसका वो भी ले लेता हूं, एक मिनट, एक मिनट, मैं इसका वो भी ले लेता हूं तो Best रहेगा, ठीक है। ये सब मैं आपको दे दूंगा, ये मैं सारा स्टोर कर लेता हूँ। पहले वाले को नाम दे देता हूँ मैं वन एक बार के लिए, फिर बाद में आप लोग इसको रीनेम कर दीजिएगा, ठीक है। तो बेसिकली देखो अब इसमें क्या हो रहा है, चीज समझो। अगर अपने एक कॉल बाय करते तो पे ऑफ ऐसा होता है, बट मेरे को नहीं लगता कि मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर जाएगा। आउटलुक क्या है पहले ये बताइए, बुलिश या बेयरिश?
हाँ, आउटलुक क्या है पहले ये बताइए। बुलिश, बुल मतलब क्या होता है? ऊपर जाना। बियर मतलब क्या होता है? नीचे जाना। तो आउटलुक क्या दिख रहा है? बुलिश, क्योंकि ऊपर जाने से फायदा दिख रहा है ना। ये जो लाइन ऐसे जाके जो ऐसे हुआ है ना, इसका मतलब क्या है? I don't want the returns above 26,000 Nifty, क्योंकि मेरा आउटलुक क्या है, मेरे को लगता है मार्केट जा रहा है ऊपर। देखो इंसान हो या स्टॉक मार्केट, जाना दोनों को ऊपर ही है, ठीक है। तो हाँ, तो बेसिकली मैं बोला 26,000 के ऊपर का जो है ना, 26,000 के ऊपर का मेरे को जो रिटर्न्स है वो नहीं चाहिए। तो मैंने क्या किया, 25,000 का कॉल बाय किया और 26,000 का कॉल को सेल कर दिया। जब 26,000 का कॉल को मैंने सेल किया तो देखो लाइन ऐसे फ्लैट हो गया। क्यों? दाम जैसे ही 26,001 होगा तो एक जो बाय किया उस पर 1 रुपया आएगा और एक जो सेल किया उस पर 1 रुपया जाएगा, ठीक है। तो फ्लैट हो गया वो ऐसे। 26,000 का सर सेल क्यों किए, खाली 25,000 का बाय क्यों नहीं किए? क्योंकि एक ऑप्शन जो बाय किए हैं उसका दाम लग रहा है 374, तो हल्का रिकवरी होना माँगता ना, हल्का रिकवरी जो हो रहा है कितने का हो रहा है, 40 रुपीज का रिकवरी हो रहा है। 370 रुपया मेरा लगा, 370 रुपया मेरा लगा क्यों? At the money call option buy किए, एट द मनी 25,000 का कॉल ऑप्शन बाय किए एंड 40 रुपया का मेरे को प्रीमियम का इनकम रिसीव हुआ क्योंकि 26,000 का ऑप्शन सेल किए। तो तुम लोग क्या बनाएगा इसमें लिखो, एक तो मैं करके दिखाता हूँ तुम लोग क्या करेगा इसमें, क्या नोट्स बना सकता है। जैसे ये जो सबसे पहला है इसका नाम है Bull Call Spread, ठीक है। तो तुम लोग क्या किया, अंडरलाइन लिख लो निफ्टी, निफ्टी का स्पॉट लिख लो, निफ्टी का स्पॉट चल रहा है 25,000 चल रहा है। तो बेसिकली मैंने क्या किया, one C plus at the rate 25,000 का स्ट्राइक एट द रेट, पहला वाला स्ट्राइक प्राइस है और इसका दाम लग रहा है 370, one C minus at the rate 26,000 का स्ट्राइक एट द रेट 40। तो नेट नेट प्रीमियम कितना लग गया, नेट नेट प्रीमियम कितना लग गया बताओ? 330 is the net premium that I have received और पेड, पेड। अब अगर बताओ मार्केट 25,000 पे रहता है तो कितने का नुकसान? 330। अरे मुंह से बोलो ना, 330। मार्केट 24,000, 1000 पॉइंट डाउन, कितने का नुकसान? मार्केट 24,000, 1000 पॉइंट डाउन, कितने का नुकसान? 330। अरे ऑप्शन बाय किया, ऑप्शन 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 क्यों बाय किया है? मार्केट जीरो, मार्केट जीरो, कितने का नुकसान? 330, क्योंकि ऑप्शन लैप्स हो गया। मार्केट 50,000, कितना का प्रॉफिट? हजार, हजार ना, क्योंकि मार्केट 50,000 है। अब एक चीज समझो, 25,000 वाले पे कितने का फायदा आएगा? 25,000। 26,000 वाले में कितने का नुकसान आएगा? 24,000 ना। तो 25 माइनस 24 कितना? 1000 रुपया। मार्केट 1 लाख, मार्केट 1 लाख, 25,000 वाले पे कितने का प्रॉफिट? 75। 26,000 वाले पे कितने का नुकसान? 74। कितने का प्रॉफिट? 1000। इसलिए वैसे लाइन बन रहा है ना।
ठीक है, क्लियर है सबको? हाँ क्लियर है। ये बेसिक नोट्स हम लोग बनाएंगे और बेसिक नोट्स बनाने के बाद में अपने प्रॉफिट का ग्राफ बनाएंगे। प्रॉफिट का ग्राफ एक समझ जाएगा ना, बाकी सब समझ जाएगा। प्रॉफिट का ग्राफ कैसे बना रहे ध्यान देना, ये लोग कैसे बना रहे ध्यान दो, क्योंकि नीचे वाला क्या है अपना, ये क्या है, ये क्या है, अगर ऑप्शन लैप्स होगा तो नुकसान होगा ना, कितने का नुकसान होगा, 330। जो बता दिया ये वो CM2 पास है। ब्रेक इवन पॉइंट बोल दो, ब्रेक इवन पॉइंट बता दो, पच्चीस तीन सौ तीस, पच्चीस तीन सौ तीस। तो कितना के ऊपर पे ऑफ चालू और कितना के ऊपर प्रॉफिट चालू, कितना के ऊपर पे ऑफ चालू, कितना के ऊपर प्रॉफिट चालू। पे ऑफ चालू 25,000 के ऊपर, प्रॉफिट चालू 25,330 के ऊपर। देखो मैं तुमको दिखा देता हूं, ये देखो, ये वाला पॉइंट देख लो। Is it clear? हाँ ये समझ में आ रहा है सबको? बोलो। उसको तो ठीक कर देता हूँ, एक मिनट मैं चेक कर ले रहा हूँ कि स्क्रीनशॉट्स कैसे आ रहे हैं। Just give me a moment. हम्म ठीक है, सही आ रहा है। बोलो। हाँ समझ में आया पहला strategy, bull call spread clear है। आउटलुक लिख लो। आउटलुक क्या है? तुम बनाया नहीं ग्राफ, तुम देखो गलत क्यों बनाया बताओ तो, गलत कैसे हो गया तुम्हारा ग्राफ पता है? तुम जीरो के पहले भी लाइन टान दिया, शेयर प्राइस तो नेगेटिव हो ही नहीं सकता है ना। ठीक है, नेक्स्ट strategy, नेक्स्ट strategy ये अपने बनाए कॉल से, बट अभी अपना आउटलुक बुलिश ही है। आज का क्लास में बहुत मजा आएगा, अभी एक घंटा में बहुत सारा strategy करेंगे, ठीक है। और एक काम करूंगा, कल मैं अपना डीमैट अकाउंट में पैसा वैसा डाल के रखूंगा, कल तुम लोग को रियल दिखाऊंगा कैसे होता है, ठीक है। अरे भाई तुम लोग को तो सीखना है ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट लिखना बुल पुट स्प्रेड। मेरा मैं करता ही नहीं हूं F&O। Future is having no future. पहले पढ़ा तो ऑप्शन है lot of option, but option भी बंद कर दिया। अभी मैं पीएमएस करा लिया, मेरे को फर्क ही नहीं पड़ता मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में मार्केट को जाना ऊपर ही है। इक्विटी इज द Best. जैसे जैसे पैसा आता है वैसे वैसे इन्वेस्ट करता हूँ। ये वो पैसा है, जीरो भी हो जाए तो भी मेरे को फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए मैं पूरा टर्म खत्म करता हूँ, एंड में जो प्रॉफिट आता है उसका पैसा को मैं पीएमएस में डालता हूँ। सिंपल है। बोल। हाँ Yes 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 yes, pay off बोला, भूल से इंटरचेंज हो गया होगा। Pay off is thousand, profit is thousand minus three seventy, three thirty, ठीक है। नेक्स्ट, बुल पुट स्प्रेड, पढ़ा के ज्यादा पैसा बन सकता है, ट्रेडिंग करके नहीं। मैंने ट्रेडिंग के बारे में पढ़ा के ज्यादा पैसा बन सकता है, इसीलिए जितने भी सारे ट्रेडर्स हैं they have turn teachers now कि ऑप्शन से कैसे पैसा कमाएँ, and all the screenshots of fake. The youth is getting attracted, nothing else. किसका? मेरा क्या आएगा भाई। Next, bull put spread, bull put spread. अब ध्यान देना, निफ्टी पे ही करते हैं इसको भी, ठीक है, इसको निफ्टी पे ही करते हैं। अपने क्या कर रहे हैं बुल पुट स्प्रेड में, अपने बुल पुट स्प्रेड है ना, तो क्या यूज करेंगे, पुट यूज करेंगे, ठीक है। अपने एक out of the money put option buy करेंगे, रुको मैं बताता हूं। Out of the money put option, तो put option out of the money. अभी मार्केट कितना चल रहा है, पच्चीस हजार, तो पच्चीस हजार के नीचे का कोई स्ट्राइक लेंगे तब वो आउट ऑफ the money होगा। आपकी बार स्प्रेड लेते हैं पांच सौ का, ठीक है, तो आउट ऑफ द मनी चौबीस हजार पांच सौ, चौबीस हजार पांच सौ जिसको नहीं समझ में आ रहा है वापस से बेसिक में चलो, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, किसके नीचे, चौबीस हजार पांच सौ। अभी मार्केट कितना चल रहा है, पच्चीस हजार, तो ये आउट ऑफ द मनी हो गया। कॉल की पुट, पुट, ये अपने करेंगे बाय, ये अपने करेंगे बाय। अच्छा पहले इसको एक बार रिमूव करने दो, इसको रीसेट करने दो, ठीक है। अभी अपने कर रहे हैं ऑप्शन का स्ट्राइक चौबीस हजार पांच सौ पुट बाय, और अपने क्या कर रहे हैं, एक in the money put option sell कर रहे हैं, एक in the money put option. तो इन द मनी मतलब मान लेते हैं पच्चीस हजार पांच सौ, इन द मनी मान लेते हैं पच्चीस हजार पांच सौ, पच्चीस हजार पांच सौ पुट सेल एट पोजिशन। देखो देखो इन द मनी जो पुट ऑप्शन सेल किए हैं, अब ध्यान देना, मेरा, मैं क्या बोल रहा हूं, मेरे को लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा। अब ये चीज तुम लोग समझो, जैसे जैसे मैं बोलता हूं मार्केट ऊपर जाएगा, जैसे जैसे निफ्टी बढ़ेगा, in the money put option will be turning to what, ये सोचना पड़ेगा। ये नहीं सोच नहीं पाएंगे तो फिर नहीं, तो फिर पढ़ा के कोई सेंस नहीं है ये सब चीज। एक चीज समझो, मैं बोल रहा हूं एक in the money put option है और एक आउट ऑफ द मनी है, ठीक है।
मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोलता हूं इन द मनी जो पुट ऑप्शन है उसका दाम देखो पांच सौ रुपया है। इन द मनी जो पुट ऑप्शन है उसका दाम है पांच सौ रुपया। अपना अल्टीमेटली मकसद क्या है? मकसद है कि कैसे ये पांच सौ का प्रीमियम को पूरा खा ले। मकसद है कि कैसे ये पांच सौ का प्रीमियम को पूरा खा ले, ठीक है। मैं क्या सोच रहा हूं, मार्केट बढ़ेगा, मार्केट बढ़ेगा, मार्केट जाएगा पच्चीस हजार पांच सौ के ऊपर। सोच के देखो, मार्केट खड़ा है पच्चीस हजार पांच सौ में, मार्केट खड़ा है पच्चीस हजार पांच सौ में, तो जो पच्चीस हजार पांच सौ का स्ट्राइक प्राइस वाला पुट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, एक्सरसाइज ना लैप्स, लैप्स, ठीक है। वो लैप्स हो गया, मतलब कितना का प्रीमियम खाए, पांच सौ रुपया। और नीचे तरफ में प्रोटेक्शन चाहिए, क्योंकि यही अगर तुम पच्चीस हजार पांच सौ का पुट ऑप्शन बेच दिया और रशिया अगर यूक्रेन पे दस बम फोड़ दिया तो मार्केट जाएगा पूरा नीचे। उस केस में तुम्हारा loss is what, unlimited. Market बीस हजार चला गया और खाली एक नेकेड पुट ऑप्शन बेचा तो खत्म। हर एक पॉइंट पे कितना, मैंने साढ़े पांच हजार का नुकसान हो रहा है। पच्चीस का लॉट है कि पंद्रह का लॉट है पता नहीं, पच्चीस का लॉट है तो करो साढ़े पांच हजार इंटू पच्चीस, माने लाख रुपए के ऊपर का नुकसान हो जाएगा। इसीलिए नीचे तरफ में कवर करना जरूरी है। इसीलिए आउट ऑफ द मनी क्या किए, out of the money put option क्या किए, बाय। अब इस केस में मार्केट बीस हजार हो जाता है, मार्केट बीस हजार हो जाता है, तो जो ऑप्शन सेल किया उसमें कितने का नुकसान आएगा, साढ़े पांच हजार। जो ऑप्शन बाय किया उसमें कितने का प्रॉफिट आएगा, साढ़े चार हजार। तो नेट नेट कितने का नुकसान, हजार। लेकिन प्रीमियम कितना खाया, नेट नेट प्रीमियम खाया पांच सौ, प्रीमियम खाया सौ दिया, तो नेट नेट चार सौ का प्रीमियम खाया, तो नेट नेट नुकसान कितने का हुआ, छह सौ का। देखो यही रहा, ये जो है ना, ये बेसिकली कन्वर्टेड है इनटू ट्वेंटी फाइव करके, बट छह सौ का नुकसान आएगा आपको। और यहां पर मैक्स प्रॉफिट कितना आएगा, नेट नेट चार सौ का प्रीमियम खाया है ना, नेट नेट चार सौ का प्रीमियम खाया है ना, तो पच्चीस हजार पांच सौ पे अगर पहुंचता है तो पच्चीस हजार पांच सौ पे क्या होगा सोचो, दोनों ऑप्शन लैप्स, नेट नेट जो प्रीमियम खाया वो पूरा मेरा। तो देखो यहाँ पर चार सौ इंटू पच्चीस मोटा मोटी दस हजार के आसपास का आएगा। देखो पीएल पे ध्यान देना, ये देखो वही है ना नौ हजार सात सौ समथिंग, क्लियर है? हाँ, पीएल पे ध्यान देना, समझा? देखो मैक्स प्रॉफिट दिखा रहा है नाइन सेवन फाइव एट। माने बेसिकली बोलने का मतलब क्या है, यहां पर देखो ये वाला पॉइंट पे देखो, ये वाला पॉइंट क्या है, पच्चीस हजार पांच सौ है ना, तो पच्चीस हजार पांच सौ पे पीएनएल कितना दिखा रहा है, नौ हजार पांच सौ, ठीक है। तो बेसिकली ये जो मैंने किया, बेसिकली ये जो मैंने किया इसका मेन लॉजिक क्या है? इसका मेन लॉजिक है कि भाई I am bullish, I am bullish but not very much bullish, I am moderately bullish and मैं पुट ऑप्शन के थ्रू ये ट्रेड बैठा सकता हूं। तो मैंने क्या किया, in the money put option को किया सेल। क्या लॉजिक से किया कि मार्केट अगर ऊपर जाएगा, तुम लोग में कोई इस चीज का जवाब नहीं दिया, मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो इन द मनी वाला ऑप्शन क्या होगा? Put option. मार्केट ऊपर जा रहा है, ठीक है, तो in the money put option क्या हो जाएगा? At the money. फिर थोड़ा और ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? Out of the money. Market 25,000 है, 25,500 का स्ट्राइक, तो मार्केट अभी, अम, पुट ऑप्शन अभी क्या है? In the money. फिर 25,500 मार्केट जाएगा, 25,500 का स्ट्राइक, तो मार्केट क्या हो जाएगा? At the money. And 26,000 market जाएगा, 25,500 का पुट ऑप्शन का स्ट्राइक, तो मार्केट, पुट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Out of the money. क्योंकि 25,500 के नीचे जाने से पैसा आएगा ना, ठीक है। Is it clear? तो इस पे लिख लो अपने क्या ट्रेड बैठाए हैं। बुल पुट स्प्रेड में 24,500 पी प्लस है ना, तो इसमें अपने क्या लिख सकते हैं, ये अपने बाय किए मोटा मोटी 100 रुपया में, 25,500 पी माइनस, इसमें अपने प्रीमियम आया 500, यही हुआ ना, ठीक है, ओके। इसके बाद नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट लिखना Call Ratio Back Spread. इसको मैं रीसेट कर देता हूं, निफ्टी पे ही करते हैं तो इजी रहेगा समझने में। Call ratio, call ratio back, BAC के Back Spread, ठीक है।
अब एक काम करते हैं, मार्केट कितना चल रहा है, पच्चीस हजार। अपने को क्या करना है, अपने को क्या करना है, अपने एक in the money call option sell कर देते हैं, ठीक है। In the money call option sell कर देते हैं, तो in the money call option अपना आएगा, for example in the money call option अपना आएगा चौबीस हजार ले लो, चौबीस हजार का अपने एक कॉल ऑप्शन सेल कर देते हैं, ठीक है। इसका ऐड पोजीशन करता हूं एंड लिखो रेशियो लिख लेना two is to one, ratio लिख लेना टू इज टू वन। कितना का मैंने बोला, चौबीस हजार का बोला ना। अब एक काम करते हैं, आ गया बेटा नीचे होगा ना, ये रहा, ठीक है, ये आ गया। अब अपने क्या करते हैं, अपने दो out of the money option buy करेंगे, दो out of the money option buy करेंगे। So out of the money अपने करते हैं छब्बीस हजार का, छब्बीस हजार का बाय करेंगे दो आउट ऑफ द मनी, ठीक है। या फिर एक काम करो, इसको पच्चीस हजार पांच सौ कर दो, अपने दो लॉट बाय करेंगे, ठीक है। ऐड पोजीशन करता हूं, ये देखो, ठीक है। अब एक चीज समझना, यहां पर मैंने आ, कौन सा सेल किया था, चौबीस हजार का ना। चौबीस हजार के जगह में मैं एक काम करता हूं, चौबीस हजार पांच सौ करता हूं इसको। एक मिनट रुको, पहले तुम लोग अभी कुछ कॉपी मत करना, एक मिनट रुको। चौबीस हजार पांच सौ का जो कॉल है इसको मैं मॉडिफाई करता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा बेटर हुआ ग्राफ। देखो अब इसमें ध्यान देना, इसमें क्या हो क्या रहा है, अपने क्या सोच रहे हैं, इसमें क्या है, ध्यान से देखो। अपने अगेन देखो, अपना मेन मोटिव क्या है, किस तरफ में ज्यादा प्रॉफिट है।
ऊपर तरफ में ज्यादा प्रॉफिट है। वोलैटिलिटी अच्छा है कि खराब है? अच्छा है, क्योंकि दोनों तरफ में ही देखो ना, यहां पे भी प्रॉफिट है अपना, यहां पे लेकिन कम प्रॉफिट है, और यहां पर भी अच्छा खासा प्रॉफिट है, लेकिन अगर बीच में रह गया तो दिक्कत है। तो अपने यहां पर टोटल में किए क्या है, ध्यान देना, अपने चौबीस हजार पांच सौ, चौबीस हजार पांच सौ का मतलब क्या हुआ? In the money, out of the money, at the money. In the money चौबीस हजार पांच सौ के ऊपर जाने से पे ऑफ चालू, तो अभी ऑलरेडी ऑप्शन जो है वो पांच सौ से इन द मनी है। इसका अपने प्रीमियम जो खाए हैं, खाए हैं प्रीमियम कितना खाए हैं? साढ़े सात सौ, ठीक है। और अपने दो out of the money option में प्रीमियम कितना दिए हैं, मैंने समझ लो ढाई सौ रुपए टोटल प्रीमियम दिए हैं, तो साढ़े सात सौ और ढाई सौ, तो नेट नेट कितना प्रीमियम खा लिए? पांच सौ। तो जो नेट नेट जो प्रीमियम खा लिए, तो नेट नेट जो प्रीमियम खाए वो ये रहा, नेट नेट जो प्रीमियम खाए ना वो ये रहा, क्योंकि अगर दोनों ऑप्शन लैप्स हो गया तो नेट नेट जो प्रीमियम खाए वो मेरा, स्टार्टिंग में अगर नेट नेट प्रीमियम खाए और सारा ऑप्शन लैप्स हो गया मेरा पोर्टफोलियो में, तो अपने को तो प्रॉफिट ही है। और ऊपर तरफ में सोचो, देखो ये ग्राफ जो जा रही है ऐसे जा रहा है, यहां आपने सेल किए, ठीक है, उसके बाद ये पॉइंट पे अपने क्या कर रहे हैं, पच्चीस हजार पांच सौ पे दो बाय कर रहे हैं। अगर एक बाय करते ना तो ये ऐसे जाता ग्राफ, ऐसे, मैंने देखो अगर एक बाय करते तो ये ग्राफ ऐसे जाता, बट दो बाय कर रहे हैं तो ये ऐसे नहीं जाके एक तो ऐसे जाएगा और दो में ऐसे जाएगा। चीज सोचो, नॉर्मल ऐसे बन रहा है, एक अगर बाय करते उस पॉइंट पे तो ऐसे जाता, क्योंकि एक रुपया आएगा एक रुपया जाएगा, बट दो बाय किए हैं, ऊपर क्यों जा रहा है? क्योंकि अब अगर एक रुपया बढ़ता है तो दो रुपया आएगा और एक रुपया जाएगा, तो नेट नेट एक रुपया आएगा, इसलिए ऊपर की तरफ में जा रहा है। क्लियर है? अभी जो रेशियो है टू इज टू वन का, इसमें मैं कुछ भी रेशियो लगा सकता हूं, थ्री इज टू वन मानते हैं, ठीक है, थ्री इज टू वन। तो यहां पर क्या करते हैं, ये जो क्वांटिटी जो है थ्री कर देते हैं इसको, ठीक है। तो देखो और ऊपर जा रहा है, और ऊपर जा रहा है ना, ठीक है, इसको फोर कर देते हैं। देखो हाँ हाँ, पहले वाले का ब्रेक इवन गैप इसलिए कम हो रहा है ना बेटा, क्योंकि तुम खाया कितना है साढ़े सात सौ, और तुम चार में दे दिया कितना, अभी तुम दिया एक सौ तीस करके चार में, तो पांच सौ बीस दे दिया ना, तो इससे वो गैप तो कम हो गई, ठीक है। इज इट ओके? देख लो इसको, ठीक है, हाँ, इज इट क्लियर?
ठीक है, चलो नेक्स्ट बनाओ। तो ये वाला लिख लिया क्या क्रेडेंशियल्स? तो इसमें क्या किया अपन, Call Ratio Back Spread में क्या किए अपने, वन क्या बताओ, सी माइनस कौन से स्ट्राइक का, चौबीस हजार पांच सौ, इसका प्रीमियम कितना खाए सात सौ तीस, एंड टू सी प्लस किए कितना का, हम्म ठीक है, is it clear? Next, ये ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट Bear Call Ladder, ठीक है। अब इसमें अपने क्या करेंगे, एक कॉल ऑप्शन अपने एक सेल करेंगे कॉल ऑप्शन, ठीक है। एक कॉल ऑप्शन जो अपने सेल कर रहे हैं चौबीस हजार पांच सौ का सेल कर रहे हैं, ठीक है। फिर क्या कर रहे हैं, एक कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं पच्चीस हजार का, और एक कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं पच्चीस हजार पांच सौ। तो ये हो गया इन द मनी, ये हो गया एट द मनी, और ये हो गया आउट ऑफ द मनी।
Is it okay? हाँ, अब इसको करके देखते हैं, और ये भी देखना पड़ेगा कि नेट में पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको रीसेट कर देता हूं मैं, ठीक है। निफ्टी पे करते हैं, इजी रहेगा। अपने क्या कर रहे हैं, पहले सेल कर रहे हैं ना, एक लॉट कितना ऑप्शन कितना का, चौबीस हजार, चौबीस हजार पांच सौ का कॉल अपने कर रहे हैं, इसका एक किए, फिर अपने को बाय करना है, कितने का, पच्चीस हजार का एक कॉल अपने को बाय करना है, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या करना है, पच्चीस हजार पांच सौ वाला भी अपने को बाय करना है। देखो तुम लोग मोटिव समझो, तुम लोग ये जो किए हैं ना इसका मोटिव समझो। सर इतना जो झमेला झंझट कर रहे हैं, इससे अच्छा नॉर्मल एक कॉल बाय कर लेते, बट ये जो स्प्रेड जो अपने बना रहे हैं इसका मेन लॉजिक है, अपने को लगता है मार्केट ऊपर जाएगा, बट अपने जो एक कॉल जो सेल कर रहे हैं ना उसके बदले जो प्रीमियम आ रहा है उससे अपने दो बाय कर पा रहे हैं। एक एट the money bye कर लिए, नॉर्मली अगर अपने को करना होता तो अपने क्या करते हैं, एट the money bye कर लेते, बट उसमें नीचे तरफ में नुकसान होता ना, बट यहाँ पर नीचे तरफ में देखो नुकसान नहीं है, नीचे तरफ में तो नुकसान नहीं है ना, नुकसान खाली ये वाला पोर्शन पे, देखो ये वाला पोर्शन पे, एक सेकंड सॉरी, अभी दिख रहा है नुकसान खाली देखो ये वाले पोर्शन पे है, अभी समझा? अब इस केस में क्या हो रहा है ध्यान देना, देखो ऐसे करके सेल कॉल ऑप्शन बाय मतलब क्या, ऐसे ऐसे, सेल मतलब क्या, ऐसे ऐसे, जहां पर अपने पहला बाय कर रहे हैं एट the money में, वहां से वो ऐसे फ्लैट हो जा रहा है, और फिर जब एक और बाय करे तो वैसे ऊपर उठ रहा है, ठीक है। सेल तो ये रहा ना, स्टार्टिंग से तो ऐसे ही जा रहे हैं, सेल वाला तो ऐसे जाता है ना, ऊपर जाने से डिफरेंस जा रहा है, तो ऐसे फिर ऊपर जाएगा तो डिफरेंस जाएगा एट द मनी तक, फिर एट द मनी पे ऐसे फ्लैट और फिर ऐसे। सर पच्चीस हजार पांच सौ वाला इन द मनी कैसे होगा भैया, कॉल ऑप्शन का बात हो रहा है तो इन द मनी कैसे हो जाएगा पच्चीस हजार पांच सौ वाला, जब स्पॉट चल रहा है पच्चीस हजार, पच्चीस हजार पांच सौ के ऊपर जाने से पे ऑफ चालू, अभी स्पॉट कितना चल रहा है पच्चीस हजार, तो आउट ऑफ द मनी होगा ना। Is it clear? हाँ, तो इसमें क्या क्या हो रहा है बताइए।
इसमें क्या क्या हो रहा है बताइए। इसका नाम मैंने आपको क्या लिखवाया? हाँ ये तो मैंने लिखवाई दिया आप लोगों को ना, Bear Call Ladder तो ठीक है। हाँ चौबीस हजार पांच सौ का तो अपने को पता ही है, इसका मोटा मोटी साढ़े सात सौ है, इसका साढ़े तीन सौ है, और इसका कितना था एक सौ बीस के अराउंड। एक और करते बुलिश strategy, तो अपना दिमाग थोड़ा खुलेगा। लिखना synthetic long and synthetic long and arbitrage strategy. क्या कर रहे हैं, पच्चीस हजार का एक कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं। एक मिनट, हाँ एक मिनट। पच्चीस हजार का एक कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं, ठीक है। एक अपने पच्चीस हजार का पुट ऑप्शन सेल कर रहे हैं, ठीक है। और अपने एक क्या कर रहे हैं, Futures को सेल कर रहे हैं। This is interesting, ठीक है। इससे क्या हो रहा है लिखो, इससे क्या हो रहा है लिखो, we can we can artificially replicate the linear payoff of long futures using options. We can artificially replicate the linear payoff of long futures using options. ठीक है, आइए करते हैं इसको।
क्या क्या बोला मैंने आपको? अपने को पच्चीस हजार का क्या करना है बताओ? एक कॉल ऑप्शन बाय, फिर अपने को पच्चीस हजार का एक पुट ऑप्शन, है ना? और क्या करना था अपने को? एक Futures अपने को सेल करना था, ठीक है ना? आइए ना एक मिनट को, अपने क्या क्या किए हैं? At the money, I guess market change हो गया क्या? नहीं, चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे भी तो है। अच्छा, इसमें पे ऑफ और Futures एक साथ नहीं आ रहे क्या? पीएनएल, एक मिनट, टोटल पीएनएल आ रहा है वन फोर्टी ना? अपने को नेट नेट हो क्या रहा है पहले वो देखना पड़ेगा। सेम अंडरलाइंग सेम एक्सपायरी, माने इसमें बेसिकली हो क्या रहा है, फिक्स्ड प्रॉफिट ऑफ हंड्रेड ना, इसमें होगा नहीं एक्चुअली। देखो एक्चुअल में क्या है, ये एक टाइप का आर्बिट्राज है। एक्चुअल में क्या है ना, ये एक टाइप का आर्बिट्राज है। तो आपने क्या कर रहे हैं, ये तीनों चीज, इसका भी देखो तुम लोग चीज समझ लेना, मैं इसका भी आप लोग को दे दूँगा स्निप। अब इसको समझो इसमें क्या हो रहा है। अपने क्या कर रहे हैं, एक तो अपने ऑप्शन बाय कर रहे हैं कॉल का, फिर अपने क्या कर रहे हैं, एक अपने क्या कर रहे हैं, पुट ऑप्शन सेल कर रहे हैं, और एक अपने फ्यूचर सेल कर रहे हैं। तो अगर अपने इसका देखें कि इसका क्या बनता है, तो अपने इसमें कर क्या रहे हैं, अपने कर रहे हैं max of S T minus K comma zero plus K minus S T होगा ना। के माइनस एस टी क्यों होगा? Because आपने क्या किए हैं, फ्यूचर सेल किए हैं। अगर बाय किए होते तो क्या होता है, एस टी माइनस के। नहीं एक मिनट, शायद स्ट्राइक एंड पुट ना, ठीक है एक मिनट रुको, और एक चीज ट्राई करते हैं। हम्म, और एक चीज अपने इसमें कर सकते हैं, इसका दाम चल रहा है पच्चीस हजार एक सौ ना, लेट्स ट्राई इसको मॉडिफाई करने का, इसको अपने करते हैं पच्चीस हजार एक सौ और देखते क्या होता है। पच्चीस हजार, it's somewhere near to पच्चीस हजार एक सौ। Okay, so let's modify this. हाँ, एंड इसको भी अपने करते हैं पच्चीस हजार एक सौ, ठीक है, लेट्स मॉडिफाई दिस। या ये रहा देखो, अब आया ना। So that should be close to the futures price, है ना। आप देखो अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है, ये जो एक लाइन आ रहा है ना पतला सा, this means we are making a fixed profit. कुछ भी हो market, we are making a, हाँ करेंगे शायद उसमें भी आएगा, एक बार चेक कर लेते हैं। इसका भी मैं बस स्निप ले लेता हूँ, ठीक है। इस पे 25 तुम क्या बोल रहे हैं, ठीक है, लेट्स ट्राई दैट आल्सो। नहीं, इस पे नहीं आ रहा है, क्लोज होना चाहिए। मतलब तुम देखना ये जो लाइन जो एकदम पतला लाइन आ रहा है ना, ये एक टाइप का आर्बिट्राज है, लेकिन आर्बिट्राज तो मार्केट में होता नहीं है ना। तुमको जब बोल रहे हैं कि इससे तुमको Futures का पे ऑफ मिलेगा, लॉन्ग Futures का, तो ऐसा होने से तो सभी लोग कर लेगा ना। अगर ऐसा होता कि सब केस में प्रॉफिट ही हो रहा हो तो ये वाला नहीं होगा। माने एट द मनी करना है तो एट द मनी के तरफ में थोड़ा रहना है अपने को। नहीं आ रहा ना, देखा अभी अभी आ रहा था ना, अभी नहीं आ रहा क्योंकि दाम चेंज हो गया ना। दाम तो रियल टाइम बेसिस में चेंज हो रहा है, वो थोड़ा प्लस माइनस प्लस माइनस होगा। हाँ हाँ, सवा तीन पे रुकेगा, बट उस समय प्रॉफिट होगा लॉस होगा ये नहीं पता, ठीक है। अब इसका देखो, इसका मतलब क्या है, यहां से देखते हैं, प्लस सॉरी यहां पर माइनस होगा, minus of max of K minus S T comma zero. तो क्या आ रहा है देखो तो एक बार, क्या आ रहा है चेक करो। मैंने देखो ना ये वाला जो है जब इसको ऐड करेंगे तो ये दोनों मिला के क्या हो जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा ना। और क्या बच रहा है, खाली ये बच रहा है। और ये, ये मैक्स को एक बार हटाएंगे तो क्या बचेगा, K minus S T. K minus S T क्या है, नहीं सॉरी एक मिनट, आ, मैक्स के अंदर अगर लेके जाएंगे तो पहले आपका एस टी और के, अच्छा ये रहा, देखो ऐसे करना पड़ेगा इसको, max of zero comma K minus S T हो जाएगा इन दोनों को जब मिलाएंगे तो, क्योंकि यहां पर के माइनस एस टी, यहां पर भी K minus S T, minus max of K minus S T comma zero, तो इन दोनों का क्या आ रहा है? अब आप जब ऐड करोगे तो मैक्स ऑफ क्या आएगा, K minus S T comma K minus S T, तो ये क्या है, के माइनस एस टी और K minus S T is what, बोलो। बट यहां पर अपने आ रहा था लॉन्ग Futures ना, if long at the money short at the money put short exist होगा नहीं इससे, एक मिनट रुको तो, अगर इन दोनों को करते हैं तो क्या आ रहा है, इन दोनों को करो एक बार, मैक्स ऑफ जीरो कॉमा, एक मिनट, हाँ अगर पहले इन दोनों को, एक मिनट रुको, अगर अपने यहां से करते हैं, इन दोनों को अगर अपने करते हैं, ठीक है, तो this is what max of, माने माइनस मैक्स ऑफ, अगर इसको ऐड करेंगे ना टू के आ जाएगा उसमें, तो अपना फाइनल क्या आ रहा था इसमें, दोनों ही केस में क्या आ रहा था, अपने Futures लॉन्ग किए कि शॉर्ट किए, सेल किया है ना, फ्यूचर सेल किया है, तो फ्यूचर सेल करने का मतलब क्या हो जाएगा, के माइनस एस टी, ठीक है, तो यहां पर आएगा max of zero comma K minus S T minus max of K minus S T comma zero. ये पुट ऑप्शन का हो गया क्योंकि ये अपने क्या किए, पुट ऑप्शन भी अपने सेल किए, ठीक है। सो मैक्स तो रहेगा, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं, इसको ऐसे भी कर सकते हैं। अब देखो, अब अगर मान लो तुम्हारा S T is greater than K, if S T is greater than K तो क्या हो रहा है, अगर इन दोनों मैक्स को अपने, क्योंकि ऐसे मिला नहीं सकते, प्रॉब्लम ये हो रहा है, इन दोनों मैक्स को ऐसे मिला नहीं सकते, ये दोनों अलग अलग फंक्शन है ना। अगर एस टी के से बड़ा है तो क्या होगा, इससे क्या आएगा, अगर एस टी के से बड़ा है तो यहां पर क्या आएगा, एस टी अगर के से बड़ा है तो यहां से क्या आएगा, पहले ये बताओ, पहले वाले से क्या आएगा? जीरो। और दूसरे वाले से क्या आ रहा है? दूसरे वाले से क्या आ रहा है? एक्चुअली ये दोनों तो सेम हो गया, तो कट के जीरो आ रहा है। हाँ ये तो माइनस में है ना। हम्म, तो ये दोनों, एक मिनट, ये दोनों आपका कट के जीरो आएगा। ये कर लो एक बार, इसको लिखो, एक बार इसको लिखो।
के माइनस एस टी अपना Futures का है ना,
हाँ
पुट में माइनस करा है।
नहीं, फ्यूचर सेल कर रहा है ना, तभी तो के माइनस एस टी, अगर फ्यूचर बाय करता तो एस टी माइनस के होता। हाँ आपने क्या किए, इसमें ऐड किए, तो दोनों तरफ में क्या होगा, के माइनस एस टी होगा, तो zero comma K minus S T, और यहाँ पर भी वही सेम चीज आ रहा है, ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर आ रहा है जीरो। अब देखो इसका मतलब क्या हो रहा है, ये कॉपी कर लो एक बार। अपने मिक्स इन दोनों को किए हैं, इन दोनों को अपने मिक्स किए, ठीक है। एक्चुअल में इसमें, हाँ बोल, ये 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 क्योंकि पुट ऑप्शन सेल किया है ना, पुट ऑप्शन सेल किया है। पुट ऑप्शन क्या होता है, max of K minus S T comma zero. Put option sell किया है, पुट ऑप्शन बाय का क्या होगा, max of K minus S T comma zero, वो सेल किया है तो डिफरेंस जाएगा ना, इसलिए माइनस। Futures में क्यों नहीं आ रहे, because के माइनस एस टी है, अगर नीचे जाएगा तो पॉजिटिव, ऊपर जाएगा तो नेगेटिव, ठीक है। अब इसमें देखो, अब इसमें जीरो जो आ रहा है ना, इसीलिए अपने जब यहां पर किए, अब देखो ये वाला जो अपने करंट में जो strategy जो बना रहे हैं, अब जैसे मान लो अपने एक बार इसको अगर रिफ्रेश करें, अपने ये जो, अच्छा अपना जैसे हो गया ना, अब जैसे बैंक निफ्टी में इसी को ट्राई कर, नहीं बैंक निफ्टी, निफ्टी में ही करते हैं। आ, अपने को क्या करना था, Futures अपने को करना था सेल, ठीक है, तो Futures अपने कर रहे हैं सेल, इसका अपने एक पोजीशन ऐड किए। फिर अपने को ऑप्शंस में पच्चीस हजार एक सौ का कॉल अपने को करना था बाय एंड 25,100 का पुट अपने को करना था सेल, ठीक है। तो अब देखते हैं इसमें आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है। मतलब मैंने ये जो strategy है इसका मतलब क्या है कि ये strategy में आपको प्रॉफिट नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। ये strategy में देखो ना सब जगह पे आपका वही आ रहा है, माइनस में ही आ रहा है, क्योंकि आर्बिट्राज नहीं हो सकता ना, क्योंकि मार्केट्स आर आर्बिट्राज फ्री, तो मार्केट आर्बिट्राज नहीं हो सकता। बट अपने देखे थे एक बार वो जो अभी अपने अगर यहाँ पर हल्का सा चेंज कर दें, आ, इसको अगर मान लो अपने पच्चीस हजार, पच्चीस हजार ही रखें तो देखते हैं क्या आता है, ठीक है। एक बार ट्राई कर लेते हैं पच्चीस हजार पे, मॉडिफाई एंड इसको भी अगर अपने वही मतलब देखना पड़ेगा अपने को कि कहाँ पर आ रहा है बेसिकली। इस पे भी नहीं आ रहा है, देखो पच्चीस हजार पचास पे ट्राई करें, पच्चीस हजार पचास पे मॉडिफाई ना, एक सौ पचास पे ट्राई करते हैं, एक सौ पचास पे भी नहीं आ रहा है, मतलब लॉस इंक्रीज नहीं हो रहा, कांस्टेंट लॉस है, कांस्टेंट लॉस है। क्योंकि तुम चीज समझ, जब एक इसमें हो क्या रहा है तुम चीज समझ, इसमें क्या हो रहा है, तेरे को अगर आर्बिट्रेज प्रॉफिट होगा तो तुम तुरंत एग्जीक्यूट करेगा ना ट्रेड को, ठीक है, तुम तुरंत एग्जीक्यूट करेगा ना ट्रेड को। अब मान ले इसमें अगर मैं और एक चीज ऐड कर देता हूं, ठीक है, अब मान ले इसमें अगर मैं और एक चीज ऐड कर देता हूं, Futures, ठीक है, मान ले अपने बाय करते हैं, देख अब एक चीज समझ, Futures अगर आप इसमें बाय कर रहे हैं तो अपना खाली ये आ रहा है, Futures अगर अपने इसमें बाय कर रहे हैं तो खाली ये आ रहा है ना, इसका मतलब क्या है, ये तीनों का मिला के तो नलीफाइड इफेक्ट है। ये जो पहले जो तीन चीज अपने किए इन तीनों का मिला के क्या है, नलीफाइड इफेक्ट है ना, क्योंकि अपने तो देखे ही सबका पे ऑफ मिला मुलू के क्या आ रहा है, zero. सबका पे ऑफ मिला मुलू के क्या आ रहा है, zero आ रहा है ना। अपने जब यहां पर किए, अपने तीन चीज किए, देखो सबसे पहले अपने क्या किए, मैक्स ऑफ, सबसे पहले अपने इसमें किए max of S T minus K comma zero, फिर अपने क्या किए minus max of K minus S T comma zero, और अपने यहाँ पर क्या किए, एक अपने किए plus K minus S T, future sell किए। अब इन दोनों को अगर अपने कंबाइन कर देते हैं तो अपना आएगा max of zero comma K minus S T, दोनों तरफ ऐड करेंगे K minus S T, and minus max of K minus S T comma zero. तो इसका आंसर क्या आएगा? जीरो आ रहा है ना, क्योंकि इसका मैच्योरिटी पे पे ऑफ जीरो है। अगर अपने को आज प्रीमियम में कुछ फायदा हो जाए, ये ट्रेड लगा के प्रीमियम में अगर अपने को कुछ फायदा हो जाए तो वो अपना आर्बिट्राज प्रॉफिट होगा, ठीक है। इसीलिए क्या लिखा है इसमें, इसीलिए इसमें क्या लिखा है, we can artificially replicate the linear payoff of long futures using this options, ठीक है। लॉन्ग नहीं, इन तीनों को मिला के, इन तीनों को मिला के बोलने का मतलब है तुम रेप्लिकेट कर रहे हो कोई चीज का पे ऑफ को। अब जैसे हम लोग आगे जाके देखेंगे कि तुम एक कॉल ऑप्शन का पे ऑफ को शेयर से और कैश से रेप्लिकेट कर सकता है। तो बेसिकली ये तीनों मिला के तुम्हारा बोलता है कि लॉन्ग Futures का जो लीनियर पे ऑफ है, क्योंकि देख ये अपना लाइन बन रहा है ना, ये अपना लाइन बन रहा है, अभी अपना यहाँ ऐसे लाइन बन रहा है, बट ये लोग बोलता है यहाँ अगर लाइन बनेगा तब फिर ये ट्रेड लगा के मतलब है। ऊपर तरफ अगर एक अपने देखे थे ना ग्रीन हो रहा था, तो ये लाइन बनेगा तब अपने को प्रॉफिट है, ठीक है। नेक्स्ट, ये अपने किए सारा बुलिश, ये वाला ट्रेड लगा नहीं अपना, ठीक है, बट इसको तुम बार बार ट्राई करेगा, मान लीजिए जब वोलेटिलिटी बढ़ेगा तो कुछ एक सर्टेन में तुम्हारा देखेगा कि वो चीज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आओ हेडिंग लगाना बियरिश। ये जो अभी अपने सारा किए ना ऊपर में, ये सारा अपना बुलिश strategies था। कहाँ चालू किए थे? यहाँ चालू किए थे क्या? ये सारा जो था ना अपना, ये सारा अपना बुलिश था, बुलिश strategies, ठीक है। अब जो अपने करने जा रहे हैं Bearish strategies करने जा रहे हैं, सेम सेम टाइप का चीज रहेगा, तुम लोग करना खुद से, ठीक है। Bearish strategies सबसे पहले Bear Put Spread. तो Bear Put Spread में क्या कर रहे हैं, in the money put option को बाय कर रहे हैं। तो in the money put option क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ। In the money put option क्या होगा, छब्बीस हजार, पच्चीस हजार, चौबीस हजार, जल्दी बताओ। In the money put option क्या होगा, जल्दी बताओ। छब्बीस हजार, पच्चीस हजार, चौबीस हजार, कौन सा इन द मनी होगा? छब्बीस हजार, वेरी गुड। अपने क्या कर रहे हैं, one into twenty six thousand P plus and one into twenty four thousand P minus. चलो आ जाओ, चलो आ जाओ इस पे।
निफ्टी पे ही कर लेते हैं। ऑप्शंस में क्या करना है बताओ। छब्बीस हजार का एक पुट अपने को करना है बाय एंड चौबीस हजार का अपने को एक पुट करना है सेल। देखो तो नीचे तरफ आ रहा है प्रॉफिट, क्लियर है। इसके बाद लिखना bear call spread, bear call spread. अब अपने क्या कर रहे हैं, एक out of the money call buy करेंगे, तो out of the money call क्या होगा जल्दी जल्दी बताओ। Out of the money call क्या होगा जल्दी बताओ। चौबीस हजार, पच्चीस हजार, छब्बीस हजार। Out of the money call क्या होगा जल्दी बताओ। चौबीस हजार, पच्चीस हजार, छब्बीस हजार, छब्बीस हजार। छब्बीस हजार का एक कॉल अपने कर रहे हैं buy and one into twenty four thousand का कॉल अपने कर रहे हैं सेल, ठीक है। तो ऑप्शन में क्या करना था जल्दी बताइए। छब्बीस हजार का अपने को करना है कॉल को बाय, ठीक है, एंड क्या करना है जल्दी बताइए। चौबीस हजार का अपने को कॉल को करना है सेल, देख लो, is it okay, देख लो। इसके बाद put ratio back spread, put ratio back spread में क्या होता है ध्यान देना। सेल सुनो, अपने एक in the money put option sell करेंगे तो पुट ऑप्शन में इन द मनी क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। पुट ऑप्शन में इन द मनी क्या हो जाएगा, छब्बीस हजार, वेरी गुड। तो अपने एक छब्बीस हजार का पुट ऑप्शन करेंगे सेल एंड दो अपने चौबीस हजार पांच सौ का पुट ऑप्शन करेंगे बाय। यहाँ पर रेशियो क्या हो गया, अगेन टू इज टू वन का रेशियो हो गया, ठीक है। आइए स्ट्राइक बोलो, छब्बीस हजार का अपने को करना है पुट सेल, एक की दो, ठीक है। और क्या करना है,
चौबीस हज़ार पाँच सौ
चौबीस हजार पांच सौ क्या, दो लॉट, देख लो, ठीक है। बोलो हाँ। अब कल के लिए चार होमवर्क दे रहे हैं, तुम लोगों को करना है स्ट्रैडल लॉन्ग एंड शॉर्ट पढ़ के आएगा नेट से, स्ट्रैंगल लॉन्ग एंड शॉर्ट ये पढ़ के आएगा, ठीक है। कल ये पहले रिवाइज करेंगे आज जो पढ़ाए हैं, आ, ये रिवीजन में अपने को लगेगा आधा घंटा, और कल हम लोग बाइनोमियल मॉडल चालू करेंगे, ठीक है। कल हम लोग बाइनोमियल मॉडल चालू कर लेंगे। एक सेकंड रुकना, मेरे को एक चीज देखना है कि आ, एक सेकंड रुकना,
सर एक मिनट लास्ट वाला ग्राफ दिखा दीजिए।
श्योर श्योर, एक मिनट रुको, हाँ थोड़ा बहुत प्लानिंग भी कर लेंगे। ये देख लो, जो लोग का भी जॉब नहीं लगा है, जो लोग का ग्रेजुएशन हो चुका है, हमने कम्युनिटी में एक फॉर्म भेजा है, प्लीज वो फॉर्म को भी भर देना पक्का से, पहले भर दिया है तो स्पैम मत करना। एक मिनट रुकना, हाँ मेरे को, हम्म कल दो बजे से ही होगा, दो बजे से, हम्म कल हम लोग ना कल करेंगे क्लास, और फिर हम लोग क्लास करेंगे सैटरडे को, संडे को कोई क्लास नहीं है, ठीक है। और कल मे बी हम थोड़ा ज्यादा पढ़ाएगा, ठीक है। कल मे बी मतलब दो से पांच, साढ़े पांच ऐसा हो सकता है पढ़ाएं, ठीक है।
ठीक है, तो अभी बेसिकली अपना ऑप्शंस अच्छे से हो चुका है, थोड़ा out of the money, in the money, at the money वाला कॉन्सेप्ट अपने कल क्लियर कर लेंगे, एंड कल अपने बाइनोमियल मॉडल अच्छे से कर लेंगे। ठीक है, तो फिर ये अपना मोटा मोटी धीरे धीरे कवरेज में आ रहा है। एंड देन सैटरडे को what we can do is, Saturday को आ, आप लोग रिवीजन नोट्स लेके आना, सैटरडे को हम लोग सम्स प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, ठीक है, ओके, थैंक यू।